बिस्मिल्यारमान रहीम, असलाम लेकूम, वेलकम टू माई चैनल स्टेचिंग कराफ्ट, कैसे हैं वीवर्स, उमीद आप सब खेरियत से होंगे, आज की वीडियो में मैं आपको चुडीदार पजामे का बनाने का तरीका बताऊंगी, यह और तरीका है, इस तरीके में हम थेली के तरीके से नहीं, बलके आड़े तरीके से बनाने का तरीका बताऊंगी, यह देखें, मैंने कपड़ा लिया है, यहाँ दो मीटर, उसको हम इस तरह कोने मिलाने से, यह देखें, हम इसको इस तरह पैक करेंगे, यह देखें, तरीके से रखेंगे, उसके बाद हम, यह देखें, फूट वाली जगा हम, पैंचे वाली जगा यहाँ, शिक्स इंच पर निशान लगाएंगे, उसके बाद, पंदरा इंच पर हम, दुबारा से निशान लगाएंगे, यह हमारी लैक के, इदर से, जुनट रैडी होंगे, यह देखें, यहाँ से, और उसके बाद हम यहाँ से, थोड़ा सा टार्ण करते हुए, खुला करते जाएंगे पैजामा, यह देखें, निशान वाली जगा, यह देखें, यहाँ पर हमारे पास, ट्वेंटी आना चाहिए, आफ्टर स्टीचिंग, यह देखें, यह आप देख सकते हैं, इसकी कटिंग की शेप्स में किस तरह कर रहे हैं, यहाँ तक हमने, 15 आइच तक हमने स्ट्रेट लेनी है कटिंग, उसके बाद हलका सा टार्ण करते हुए, उपर ले जाएंगे, अब हम कटिंग करते हैं, यहाँ से पैंच वाली साइड हम स्ट्रेट करेंगे, उसके बाद, यहाँ से, 15 आइंच स्ट्रेट, उसके बाद हलका सा टार्ण करते हुए हम, उपर ले जाएंगे, यह दिखें, इस तरीके से, अब हमने, इस साइड को बराबर करने के बाद यहाँ जोड डालना है, थेली वाली कटिंग में हम, पहले से जोड डालते हैं, उसके बाद हम कटिंग करते हैं, इसमें बाद में हम जोड डालेंगे, यह दिखें, इस तरीके से, यह दिखें, यह जो साइड की कटिंग हमारे पास निकली है, एक्स्ट्रा, हम इसी से हम सेंटर में जोड लगाएंगे, आसन वाली जगा पर, यह दिखें, इस तरीके से, यहां असन वाली जगा हम, यहां से सिद्धी करेंगे, यहां गुलाई को हम हलका सा सिद्धा कर लेंगे, इस की कटिंग, यह देखें, हमारे दोनों लेक्स रेडी हैं, अब हम इसके उपर, पांच इंच की बैल्ट भी फिक्स करेंगे, यह देखें, छे इंच चौड़ी, आफ्टर स्टिचिंग यह पांच इंच रह जाएगी, और चुड़ाई में 23 इंच है, यह दिखें, यह बैल्ट हम दोनों लेक्स के जोड़ लगाने के बाद, इसके बाद उपर बैल्ट करेंगे, अगर आप मेरे वीडियो पसंद आयो, प्लीज सब्क्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, ताके मेरे आने वाले हर वीडियो आप आसानी देख सके, झाली कर दीजिए बाद, झाली के वीडियो एंग ताके वीडियो यादिए एंगे, मजीद अच्छी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें